बॉलीवुड में बायोपिक्स का अपना ही अलग ट्रेंड है। भारत में कई महान और क्रांतिकारी लोग रहे हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी में वो कर दिखाया जिसकी कल्पना कभी किसी ने नहीं की थी। उन्होंने ऐसे सपने देखे जिन्हें सच कर पाना आज भी कई लोगों के लिए नामुमकिन बात है। रील्स और सोशल मीडिया की दुनिया से पहले भी एक दुनिया थी जब लोग दूसरों की खुशी में खुश होते थे, उन्हें अपना सपना पूरा करते देख प्रेरित होते थे और ऐसी चीजें कर दिखाने की क्षमता रखते थे जिनके बारे में सुनकर देश के हर इंसान का सीना गर्व से चौड़ा हो जाए। ऐसी ही एक कहानी को पर्दे पर उतारा है डायरेक्टर कबीर खान ने। उनकी फिल्म का नाम है chandu champion. आज बात करेंगे chandu champion की और कैसी है kartik aaryan की एक्टिंग इस फिल्म में। नमस्कार, मेरा नाम है लता सिंह और आप देख रहे हैं Reporter Ji का फिल्म रिव्यू सेगमेंट। ये कहानी है भारत के पहले पैरालंपिक गोल्ड मेडल विजेता मुरलीकांत राजाराम पेटकर की। उनके किरदार को निभाया है एक्टर kartik aaryan ने। मुरलीकांत की जिंदगी की कहानी को जब आप सुनते हैं तो लगता है कि ये किसी दूसरी दुनिया की बात है। बचपन में मुरली ने भारत के महान रेसलर रहे खाशाबा दादा साहब जाधव को ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतकर घर वापस आते देखा। वहीं से उसने खुद ओलंपिक चैंपियन बनने का सपना देखा, जिसके बाद गांव में अखाड़े में पहलवानी की ट्रेनिंग लेने लगा। वहीं से उसने खुद ओलंपिक चैंपियन बनने का सपना देखा। इसके बाद गांव के अखाड़े में पहलवानों को ट्रेनिंग देने वाले गुरु के पैरों में गिरकर उनका चेला बन गया। मुरली के गुरु को ये नहीं पता था कि उनका भोला भाला और कमजोर सा दिखने वाला पट्टू यानी हमारे kartik aaryan भले ही अखाड़े में किसी से लड़े और ट्रेनिंग ना ली हो, लेकिन वो देख सब कुछ रहा है और चीजें सीख भी रहा है। ऐसे में उसने दूसरे गांव के दगड़ू को कुश्ती प्रतियोगिता में ऐसा पटका कि पूरा गांव उसकी जान के पीछे पड़ गया। यहीं से जो दौड़ मुरली ने लगाई तो वो आर्मी पहुंच गया। उसको बचाने वाले दोस्त करनैल सिंह ने उसका पूरा साथ दिया और उसे बताया कि मिल्खा सिंह और ध्यानचंद की तरह आर्मी में स्पोर्ट्स सीखकर वो भी ओलंपिक तक जा सकता है। आर्मी में रहते हुए मुरलीकांत ने बॉक्सिंग सीखी और टोक्यो में हुए समर ओलंपिक में हिस्सा भी लिया। इसके बाद वो हुआ जो मुरलीकांत ने कभी नहीं सोचा था। 1965 की जंग में उनके शरीर में सर से पैर तक 9 गोलियां लगी। आर्मी अस्पताल में वो 2 सालों तक कोमा में रहा। होश आया तो देखा कि रीढ़ की हड्डी में गोली फंसी होने के कारण उनके शरीर के निचले हिस्से ने काम करना बंद कर दिया। शरीर के साथ न देने के बाद भी मुरली की किस्मत को कुछ और ही मंजूर थी। उनका ओलंपिक का सपना भी तो पूरा करना था, तो बस यहीं से कहानी नया मोड़ लेती है। रेगुलर ओलंपिक नहीं तो पैरालंपिक ही सही। पैरालंपिक में अपनी मेहनत और जीत से मुरलीकांत पेटकर ने साबित किया कि दिव्यांग लोग लाचार नहीं हैं। हालांकि समाज उन्हें तरस खाने लायक ही समझता है, लेकिन वो भी समाज की सोच को तोड़कर कुछ बड़ा करने की ताकत रखते हैं। अब बात करते हैं एक्टिंग की। chandu champion में kartik aaryan से जो उम्मीद थी उन्होंने बिल्कुल वैसा ही काम किया। इस फिल्म में कार्तिक की अब तक की बेस्ट परफॉर्मेंस है, ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगी। हमेशा हल्के फुल्के बॉय नेक्स्ट डोर के किरदार में नजर आने वाले कार्तिक यहाँ प्योर गोल्ड बनकर उभरे हैं। मुरलीकांत पेटकर के किरदार के साथ उन्होंने पूरा न्याय किया है। वहीं कार्तिक के लुक्स की बात करें तो कार्तिक ने अपने रोल के लिए बेहद मेहनत की है। बॉक्सिंग की ट्रेनिंग उन्होंने फिल्म के लिए कैमरे के सामने ही नहीं बल्कि पर्दे के पीछे भी की थी। कैरेक्टर की डिमांड को पूरा करने के लिए जो मेहनत लगी है उसे आप कार्तिक के लुक्स में साफ देख सकते हैं। कार्तिक का भरपूर साथ दिया इस फिल्म में विजय राज ने। विजय मुरली के कोच टाइगर अली का किरदार निभा रहे थे। एक कोच और जवान के रोल में उन्होंने कमाल का काम किया। ऐसा शायद ही कोई रोल रहा हो जिसे विजय राज ने ढंग से ना निभाया हो, लेकिन बहुत से कम ऐसे रोल होते हैं जिन्हें वो औरों से बेहतर निभाकर अपने ही परफॉर्मेंस को आउट परफॉर्म कर देते हैं। इनके अलावा मुरलीकांत पेटकर के बचपन के रोल में चाइल्ड आर्टिस्ट अयान खान सरोहा हैं। एक्टर ने अपने छोटे से रोल में कमाल का काम किया है। इनके अलावा भुवन अरोड़ा, राजपाल यादव, अनिरुद्ध दवे, श्रेयस तलपड़े, ब्रिजेंद्र काला, यशपाल शर्मा, सोनाली कुलकर्णी, हिमांगी कवि फिल्म में अहम भूमिकाओं में नजर आए। सभी ने अपने किरदारों को बखूबी निभाया है। अब बात करते हैं डायरेक्शन की। डायरेक्टर कबीर खान का बायोपिक बनाने का अपना तरीका है। वो बहुत आराम से अपनी कहानी को कहते हैं बिना किसी लाउड म्यूजिक और ड्रामेटिक अंदाज के। chandu champion के साथ भी उन्होंने कुछ ऐसा ही किया। हालांकि कोई भी फिल्म बिना कमी वाली नहीं हो सकती, इसलिए chandu champion में भी कुछ छोटी मोटी कमियां हैं, लेकिन उन्हें आसानी से इग्नोर किया जा सकता है। वहीं फिल्म की एडिटिंग क्रिस्प है और इसका म्यूजिक भी बढ़िया है। कुल मिलाकर कहा जाए तो chandu champion एक अच्छी बढ़िया इंस्पिरेशनल मूवी है जो आप अपने फैमिली के साथ जरूर देख सकते हैं। Reporter Ji के पैमाने पर इस फिल्म को 5 में से मिलते हैं 4 स्टार्स। फिलहाल इस रिव्यू में केवल इतना ही। आपको इस विषय में क्या लगता है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी तमाम और एंटरटेनमेंट से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.